ओम श्री साई राम। साई प्रेम वाणी के हमारे आज के प्रसारण में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं सुमधुर कार्यक्रमों की मनमोहक श्रृंखला। आज के प्रसारण में आप प्रेमावतार श्री सत्यसाई कार्यक्रम के अंतर्गत दिव्य जीवनी सत्यम शिवम सुंदरम पुस्तिका में वर्णित भगवान बाबा के अलौकिक जीवन काल के कुछ प्रसंग एवं साई का प्यार जीवन आधार कार्यक्रम के अंतर्गत एक मनोरम भेंट वार्ता सुनेंगे। हम अवतार वाणी के अंतर्गत श्री भगवान द्वारा दिए गए एक दिव्य संदेश का एक भाग भी सुनेंगे। तो चलिए कार्यक्रम का शुभारंभ करते हैं। अब प्रस्तुत है हमारा लोकप्रिय कार्यक्रम साई का प्यार जीवन आधार। आज इसके अंतर्गत हम मध्य प्रदेश राज्य संगठन की मातृ एवं शिशु देखभाल इकाई की समन्वयिका इंदौर निवासी डॉक्टर श्रीमती माधवी पटेल जी के साथ हुई हमारी भेंट वार्ता का पहला भाग प्रस्तुत करने जा रहे हैं। ओम श्री साई राम। साई का प्यार जीवन आधार कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हमारे स्टूडियो में मध्य प्रदेश राज्य संगठन के इंदौर शहर निवासी डॉक्टर श्रीमती माधवी पटेल जी हैं। आप संगठन में मातृ एवं शिशु संरक्षक के प्रांतीय समन्वयक के रूप में कार्य कर रही हैं। आइए उनसे वार्ता में जानते हैं कैसे भगवान के प्रेम ने उनके दिलों की गहराइयों को छुआ और कालांतर में उनका पूरा जीवन ही भगवान के प्रेम पे आधारित हो गया। साईराम अम्मा, रेडियो साई में आपका हार्दिक स्वागत है।
साईराम, बहुत बहुत धन्यवाद।
अपना स्वल्प परिचय देते हुए कृपया हमें बताएं कि आपने भगवान के बारे में सबसे पहले कब और कहाँ जाना।
मैं डॉक्टर माधवी पटेल, मैं कान नाक गला सर्जन हूँ।
और शायद अगर मैं यहाँ बोलने के लिए बैठी हूँ तो भगवान के एक चमत्कारिक रूप से जो मुझे बचाया गया था उसके कारण। 1967 वर्ष था जब मेरे जो नाना जी थे, इंदौर की जो सत्यसाई समिति थी वो नाना जी श्री लक्ष्मण मांडली जी के यहाँ से ही शुरू हुई थी। और मेरी माता भगवान की बहुत अनन्य भक्त थी, परंतु पिता नहीं थे। परंतु जब पहली बार दर्शन उन्होंने स्वामी के किए, उसके बाद उनके पूरे भगवान के लिए जो विचार थे वो पूरी तरह से बदल चुके थे। और मुझे और मेरे भाई को, जो सिर्फ मात्र 1 वर्ष का था और मैं 2.5 वर्ष की, हम दोनों को उन्होंने भगवान के चरणों में रख दिया था।
ओह,
और शायद वही भगवान के साथ हमारा पहला परिचय था, पर उस समय हमें समझ बिल्कुल भी नहीं थी कि हम भगवान से साक्षात्कार कर रहे हैं। उस समय का वक्त था जब भगवान के बीच में हमें छोड़ दिया जाता था और भगवान बीच में से लोगों के गुजरते हुए हमें चरण स्पर्श देते थे। उसके बाद मुझे सौभाग्य मिला कि मैं बाल विकास की स्टूडेंट बनी और फिर कालांतर में मैं MBBS और MS ENT कर एक ENT surgeon के रूप में प्रैक्टिस कर रही हूँ। भगवान का वैसे तो पहला परिचय 2.5 वर्ष की उम्र में हो गया था, जिस समय उस पारसमणि ने हमें छूकर एक पत्थर को उठाकर सोना बनाने की प्रक्रिया चालू कर दी थी। फिर 1975 में जब बाल विकास का एक बहुत बड़ा सम्मेलन पुट्टपर्ती में आयोजित किया गया था भगवान के 50वें वर्षोत्सव में, उस समय मुझे उस बाल विकास की रैली में आने का एक बहुत बड़ा सौभाग्य मिला, जिसका जो डायरेक्शन था वो पांडुरंग दीक्षित जी ने किया था, जिन्होंने शिरडी साई बाबा के का भी म्यूज़िक डायरेक्ट किया है। हम बहुत ज़्यादा खुश नसीब है कि भगवान ने हमें उसके लिए चुना था। भगवान के सामने से होकर रैली जब गुजरती थी और भगवान दर्शन देने के लिए खड़े थे, वह मेरी जानकारी में पहला दर्शन था। उसके पश्चात हमें भगवान के सामने एक कार्यक्रम प्रस्तुत करने का अवसर भी मिला। हमारा कार्यक्रम जैसे ही समाप्त हुआ, भगवान स्वयं स्टेज पर आ गए और वो जो समय था भगवान के साथ अनुभूति प्राप्त करने का जो अवसर था वो उस समय मुझे प्राप्त हुआ था। मैं जब केवल 7 वर्ष की थी, मुझे टाइफाइड हुआ था और 3 बार वो रिलैप्स हो गया था। जब मेरे पिता एक बहुत अच्छे चिकित्सक के पास मुझे लेकर गए तो उन्होंने कहा कि हम इस बच्ची को शायद ही बचा पाएंगे क्योंकि इसकी हालत बहुत ख़राब हो गई है। मेरे ब्लड टेस्ट करने पर पता चला कि मुझे जो क्लोरमफेनिकॉल दवाई उस समय दी जाती थी उसका कम मात्रा में डोज दिया गया है, जिसके कारण अच्छे परिणाम आने की जगह लंबे समय तक क्लोरमफेनिकॉल देने के सारे दुष्परिणाम आ गए हैं। RBC, WBC और प्लेटलेट्स तीनों ही कम हो जाते हैं। और आज से 40 वर्ष पूर्व यह प्लेटलेट ट्रांसफ्यूजन अपने यहाँ भारत में उपलब्ध नहीं था।
मैं अस्पताल में भर्ती थी, मेरे सारे बाल झड़ गए थे, मेरी चमड़ी निकलने लगी थी और एक दिन शाम को एक मिस्टर ठाकुर मुझे अस्पताल में देखने आते थे। ठाकुर साहब का जिक्र इसलिए करना चाहूँगी कि वे सूरत के व्यापारी थे और जब वे इंदौर बिजनेस के सिलसिले में आते थे तब वह मेरे नाना जी के यहाँ भजन अटेंड करने आते थे। वो मुझे अस्पताल में देखने आए। उन्होंने अपनी जेब से एक पुड़िया निकाली, मुझे विभूति खिलाई और मेरे पूरे शरीर पर उन्होंने वो विभूति लगाई और कहा अब बच्ची अच्छी हो जाएगी, और वो चले गए। दूसरे दिन जब चिकित्सकों ने मेरी फिर से सारी ब्लड टेस्ट करी तो उनका कहना था कि हमारी दवाइयों ने चमत्कारिक रूप से परिणाम किया है, परंतु यह चमत्कार तो ईश्वर का था। बात आई गई हो गई, मुझे डिस्चार्ज कर दिया गया, मेरी रिकवरी बहुत अच्छे से हुई और कुछ महीनों पश्चात मेरे पिताजी को राजमहेंद्री में होने वाली एक सेवादल कॉन्फ्रेंस में जाने का अवसर मिला। वहाँ पर ठाकुर साहब उनसे मिले और उनके कंधे पर हाथ रखकर पूछते हैं कि आपकी बच्ची कैसी है। तो पिता ने कहा कि आप जो विभूति प्रसाद देकर गए थे उसके बाद बहुत ही अच्छे से उसकी रिकवरी हो गई है और वो अब स्वस्थ है। उन्होंने कहा तुम्हें पता है वसंत, मैं वहाँ कैसे आया था? उन्होंने कहा मैं उसी समय सूरत से इंदौर आया था और दोपहर को अपने कमरे में सो रहा था। भगवान मुझे स्वप्न में आकर कहते हैं कि ये जो सामने कैलेंडर लगा है, अभी अभी उस पर विभूति आएगी, वह विभूति निकालो और मिशन अस्पताल में जाओ, उस बच्ची को खिला कर आओ। मैं हड़बड़ाकर उठा, देखा तो पूरा कैलेंडर विभूति से भरा हुआ था। मैंने वह विभूति निकाली, मैं नीचे उतरा। मैंने रिक्शा वाले से कहा कि मुझे मिशन अस्पताल ले चलो भाई। वह मुझे वहाँ छोड़कर जैसे ही जाने लगा तो मैंने उस बच्ची की माता विजयाबेन को नीचे देखा और मैं समझ गया कि आपकी बच्ची ही बीमार है और वह विभूति ईश्वर ने आपकी बेटी के लिए भिजवाई थी, तो वह स्वस्थ कैसे नहीं होती। इसलिए मैंने जो कहा था कि मेरे जीवित रहने का जो जरिया था वो भी भगवान माध्यम बने। और मैं इस बात को कभी नहीं भूल सकती कि वे हज़ारों किलोमीटर हमसे दूर होते हैं, परंतु हमारी रक्षा के लिए वे अपने दूतों को समय समय पर भेजते ही रहते हैं। भगवान की कृपा ऐसे ही निरंतर बहती चली गई और मैं कविताएं लिखने लगी। कुछ वर्षों पश्चात मेरी जो बाल विकास की गुरु थी शैलजा फड़के, उन्होंने मुझे फिर से प्रेरणा दी कि क्यों नहीं बाल विकास में तुमने कुछ सीखा है उसके ऊपर एक कविता लिखो। और मैंने एक बहुत ही सुंदर कविता भगवान के चरणों में समर्पित की। 2004 अप्रैल के मैगज़ीन में वो पब्लिश हुई थी और 2005 दिसंबर माह में मैं अपने क्लिनिक में बैठी थी और वही डायरी खुली थी। मैं जब डायरी पढ़ रही थी और कविता पढ़ते पढ़ते मन में विचार कर रही थी कि स्वामी, जिस समय मैंने डायरी में वो कविता लिखी थी, मुझे पता है कि आपने पढ़ ली है, फिर भी मुझे कैसे पता चलेगा स्वामी कि आपने मेरी कविता पढ़ी है या नहीं पढ़ी।
और आप विश्वास मानिए कि उसी समय पोस्ट से बाल विकास की मैगज़ीन आती है दिसंबर माह की 2005 की, यानी पूरे 1.5 वर्ष के बाद। और वह मैं मैगज़ीन खोलती हूँ, प्रथम पृष्ठ पर जैसे कि भगवान का एक चित्र होता है, उसमें भगवान कुर्सी पर बैठे हैं और एक बाल विकास मैगज़ीन पढ़ रहे हैं। मैंने लेंस लाकर और वह कौन सी किताब है वो देखने का प्रयास किया तो वो अप्रैल 2004 की ही किताब पढ़ रहे थे। भगवान ने मुझ पर इतनी कृपा बरसाई कि मुझे उन्होंने यह अवगत करा दिया कि उन्होंने मेरी कविता पढ़ी है। और सन 2013 में जब मैं एल्यूमिनाई बाल विकास का जो पुट्टपर्ती में कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें मुझे यह कविता पढ़ने का अवसर प्राप्त होने वाला था, परंतु प्रैक्टिस में और समय अवधि न होने के कारण मुझे बता दिया गया कि मुझे यह कविता पढ़ने का अवसर प्राप्त नहीं होगा। मैं साई कुलवंत हॉल में भगवान से प्रार्थना कर रही थी और मैंने सिर्फ इतना ही कहा कि स्वामी, जिस समय मैंने कविता लिखी थी आपने मेरी कविता पढ़ी है और मुझे प्रमाण भी दिया है कि आपने मेरी कविता पढ़ी है, क्या आप मेरे मुंह से वह कविता नहीं सुनेंगे? बस इतनी ही प्रार्थना भगवान से की थी। दूसरे दिन जब हम बाल विकास के बच्चे एल्यूमिनाई सभी नाश्ता कर रहे थे तो कमला पांड्या आंटी जो बाल विकास की हेड थी, उन्होंने मुझे कहा कि निमिष पांड्या जी जब अपना भाषण दे रहे होंगे तो वो 2 मिनट के लिए अपना भाषण रोकेंगे और तुम्हारा नाम लेंगे। तुम उस कविता के कोई चमत्कार या किसी भी बारे में मत बताना, सिर्फ अपनी कविता वहाँ पर सुनाना। वो कविता भी अगर आप चाहें तो मैं आपको सुनाना चाहूँगी। साई, यह तुम्हारी ही तो प्रीत है जो रंग लाई है, तुम्हारे आशीष से ही मेरी जिंदगी में बहार आई है। मेरा ये मन भटकता फिर रहा था दुनिया भर के जंजालों में, मन को नियंत्रित कर ध्यान की महिमा तुमने ही तो सिखाई है। मेरी ये आंखें देखना चाहती थी दुनिया की चमक दमक, आंखों में ज्ञान ज्योति जगाकर तुमने ही तो इसमें चमक लाई है। मेरे ये होठ कहना न जानते थे अच्छी बातें, तुमने ही तो इन पर प्रेम रस की गगरिया छलकाई है। मेरे ये कान उलझे रहते थे दुनिया भर की बातें सुनने में, तुम्हारी मधुर वाणी ने ही तो भजनों की लगन लगाई है। मेरे ये हाथ उलझे रहते थे दुनिया भर के कार्यों में, सेवा कार्य कराकर इनसे तुमने ही तो इनमें ताकत जगाई है। मेरा ये जीवन बीता जा रहा था यूं ही व्यर्थ में जीकर, दिन दुखियों में तुम्हें पाकर जीवन में सार्थकता नजर आई है। मेरे ये पैर चले जा रहे थे गलत अनजानी राहों पर, सत्य धर्म शांति प्रेम का मर्म समझाकर तुमने ही तो सही राह दिखाई है। मेरा ये जीवन यूं ही बीता जा रहा था व्यर्थ में जीकर, तुमने इस जन्म में मुक्त होने की वचनबद्धता जो हमें पाई है। साई, यह तुम्हारी ही तो प्रीत है जो रंग लाई है। सारी दुनिया भी कहाँ तुम्हें आज तक जान पाई है, फिर भी यह जीवन तुम्हें सौंप कर जीवन में धन्यता नजर आई है, जीवन में धन्यता नजर आई है।
बहुत सुंदर।
मैं भगवान के सुप्रभातम के बिना अपने दिन की शुरुआत नहीं करती हूँ। और वो सुप्रभातम बोलने के बाद जब बच्चों को स्कूल जाने के लिए तैयार करने के पहले पहले मैं भगवान का एक 2.5 मिनट का ध्यान अवश्य करती हूँ। अब एक दिन ऐसा हुआ कि सेकंड सैटरडे था, बच्चों की स्कूल की छुट्टी थी। मैंने सोचा आज तो कोई जल्दी नहीं है उठने की। मैंने अलार्म बंद करके वापस सो गई। 6:30 6:45 बजे का जो बीच का समय होता है जब मैं ध्यान किया करती थी, उस समय मुझे एक स्वप्न आता है और स्वप्न में मुझे दिखता है कि एक जो हॉल है वो बहुत ही लोगों से पूरा भरा हुआ है। उस हॉल में पाँव रखने की जगह नहीं है, अतः मैं उस हॉल की बालकनी में खड़ी हूँ। बीच में केवल एक छोटा सा रास्ता छोड़ा हुआ है और थोड़ी देर में एकदम से शांति हो जाती है क्योंकि स्वयं भगवान बाबा चलकर आ रहे हैं और उनके पीछे पीछे मेरे नाना जी भी चलकर आ रहे हैं, जिनका मैंने जिक्र किया था। भगवान इतनी भीड़ में जब हम किसी व्यक्ति को देख लेते हैं, ऐसे भगवान मुझे देखकर हाथ दिखाते हैं और मैं बहुत खुश हो रही हूँ कि देखो इतनी भीड़ में भी भगवान ने मुझे देख लिया है। मैं बहुत प्रसन्न हो रही हूँ। फिर भगवान मेरे नाना जी की तरफ मुंह करके कहते हैं, आज सुबह यह मेरे दर्शन नहीं कर पाई, इसलिए इसको दर्शन देने मुझे आना पड़ा। जीवन का ऐसा ही समय गुजरता गया। मैंने 1982 में सत्यसाई डिप्लोमा प्राप्त किया और उसी साल मेरा मेडिकल में एडमिशन हुआ। और मेडिकल एडमिशन के बाद मैंने MBBS की पढ़ाई इंदौर से ही की। मैंने विवाह के बाद पोस्ट ग्रेजुएशन किया और मेरे विवाह जब तय हुआ था तब मेरी बहुत इच्छा थी कि मेरा विवाह पुट्टपर्ती में भगवान के सामने हो, परंतु चूंकि ससुराल के लोग भगवान के भक्त नहीं थे, अतः यह संभव नहीं हो सकता था। हमारा जो स्टेज था उसके पास में ही एक भगवान का फोटो, बहुत सुंदर फोटो भगवान का रखा गया था। हमारे ही गुजरात के जो रिश्तेदार आए थे उसमें से एक बच्चे ने मेरे पिता को जाकर कहा कि जो स्वामी जी का फोटो आपने एक रखा हुआ है स्टेज के पास, उनके हाथ से निरंतर जल निकल रहा है और सारा टेबल क्लॉथ गीला हो गया है। मेरे पिताजी ने आकर देखा तो भगवान के हाथों से अमृत बह रहा था। जितने भी भगवान को मानने वाले रिश्तेदार थे उन्होंने इस बात को से बहुत प्रसन्न हुए कि भगवान ने अपनी उपस्थिति वहाँ भी दर्ज कराई और मुझे आशीर्वाद दिया। आज विवाह के 31 वर्ष हो गए हैं और मैं भगवान के कार्यों में अनवरत अपने आप को पाती हूँ करते हुए, और यह उन्हीं की महिमा है, उन्हीं की का आशीर्वाद है जिसके कारण मैं भगवान के कार्य इतनी तरह से कर रही हूँ।
बार बार जीवन में कई उतार चढ़ाव भी आते रहते हैं और एक बार जब मैं कुछ पढ़ रही थी और भगवान के बारे में मैं अलग अलग जगहों पर बता रही थी, तब मुझे एक स्टडी सर्कल में द्रौपदी के ऊपर बोलने का अवसर मिला। जब मैंने द्रौपदी पर बोला उसके बाद ही मेरा पुट्टपर्ती आना हुआ जून माह में, और मैंने स्वामी को एक पत्र लिखा कि स्वामी, आप तो हमेशा से ही मीराबाई पे बोलते हैं, सखूबाई पे बोलते हैं, सुमित्रा पे बोलते हैं, सीता जी पे बोलते हैं, पर आपने कभी द्रौपदी पर नहीं बोला है। तो क्या मुझे द्रौपदी पर बोलना चाहिए या मुझे अपना विषय परिवर्तित करना चाहिए? वो पत्र भगवान ने मेरा ले लिया और जैसा कि हमेशा से होता है कि भगवान उस समय तो कभी जवाब नहीं देते। जैसे ही जून महीने में हम एंड में हम इंदौर पहुँचे और जुलाई महीने का सनातन सारथी मेरे हाथ में आया, उसमें पहला प्रवचन भगवान का ही होता है और उसमें भगवान सिर्फ द्रौपदी पर ही बोले थे। और अब मुझे बताते हुए खुशी होती है कि मैं 108 कार्यक्रम द्रौपदी पर अलग अलग जगहों पर कर चुकी हूँ। धीरे धीरे सिलसिला आगे बढ़ता गया। बहुत सारे स्वप्न के माध्यम से भगवान ने मुझे हमेशा ही प्रेरणा दी है। मुझे बहुत बार लोगों ने पूछा कि क्या आप स्वामी से कभी मिले हैं या उन्होंने आपको इंटरव्यू दिया है, पर मुझे लगता है कि उसकी कोई आवश्यकता ही मुझे नहीं पड़ी, क्योंकि भगवान को जब भी मुझे मार्गदर्शन देने की ज़रूरत लगती थी वो मुझे स्वप्न में आकर मुझे मार्गदर्शित करते रहे हैं। और मुझे वो जो स्वप्न में मार्गदर्शन दिया है वो मेरे लिए एक बहुत ही अनूठी धरोहर है। दूसरी घटना मैं बताना चाहूँगी कि मैंने 1975 में भगवान के सामने कार्यक्रम प्रस्तुत किया था और मेरी बेटी को सन 2000 यानी बराबर 25 वर्षों बाद यही अवसर प्राप्त हुआ। भगवान सामने बैठे थे, बच्ची सामने स्टेज पर परफॉर्म कर रही थी और एक माँ इसको विटनेस नहीं कर पा रही थी क्योंकि आंखों से निरंतर अश्रु बह रहे थे कि यह सुअवसर मुझे मिला है जो आज मेरी पुत्री को भी वह अवसर मिल रहा है। एक बार की बात है कि मैं भगवान की प्रार्थना सुबह करके ही घर से निकलती हूँ। अगर मुझे कोई ऑपरेशन करना है तो मैं अपने हाथों को विभूति लगाकर और भगवान से प्रार्थना करती हूँ और भगवान हमेशा मेरे साथ रहते हैं। उसका एक उदाहरण बताना चाहूँगी कि एक बार मैं एक चैरिटेबल हॉस्पिटल में ऑपरेशन कर रही थी, टॉन्सिल का ऑपरेशन था, इतनी अच्छी सुविधाएं वहाँ नहीं थी। मैंने एक तरफ का टॉन्सिल निकाल दिया था और उसी समय एनेस्थेटिस्ट जो थे हमारे वो कुछ लेने के लिए नीचे झुके और जो ऑपरेशन के दौरान एंडोट्रेकियल ट्यूब कहा जाता है जो मुंह में डाली जाती है, जिसके द्वारा बच्चे को एनेस्थीसिया भी जा रहा था और ऑक्सीजन का प्रवाह भी जा रहा था, वो उनके हाथ से बाहर निकल गई।
ऐसे समय में डर ये होता है कि अगर वो खून जो हमने ऑपरेशन के दौरान जो खून निकला है वो अगर सांस नली में चला गया तो सांस नली पूरी तरह से जकड़ जाएगी और अगर ऐसा हुआ तो बच्ची को ऑक्सीजन का प्रवाह पूरी तरह से बंद हो जाएगा और उसकी मृत्यु भी हो सकती है। मैं अपने भगवान को बहुत ही दिल की गहराई से याद करने लगी। साई राम साई राम का जप अंदर चालू हो गया और अचानक एक चमत्कार होता है। ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा बहुत ज़ोर से खुलता है और दरवाज़ा जिस तरह से दीवार पे टकराता है, एक ज़ोर सी आवाज़ आती है। जितने भी लोग ऑपरेशन थिएटर में हैं उन सबका ध्यान उस दरवाजे की तरफ जाता है, पर कोई भी अंदर नहीं आता है। अंदर आता है तो सिर्फ एक केसरिया रंग का प्रकाश जो सिर्फ मुझे दिखाई दे रहा है और मैं समझ गई कि मेरे भगवान मेरी मदद के लिए आ गए हैं। उसके बाद हमने उसकी ट्यूब डाली, हमने दूसरी तरफ का टॉन्सिल भी निकाला। पूरी तरह से जब हमने बच्ची को बाहर शिफ्ट किया, उसके माता पिता को सौंपा, तब हमें पता चला कि जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो ऑपरेशन थिएटर में। मैं अपने सभी साई परिवार के लोग हैं उनसे कहना चाहूँगी कि साई के ऊपर जो विश्वास है उसे कभी डगमगाने न देना, क्योंकि साई ही सर्वोपरि है। शिखर पर बैठे हुए हमारे माता पिता, गुरु, मित्र सब कुछ है। जब भी मुझे कोई समस्या लगती है वो मैं भगवान को पत्र लिखकर और रिक्वेस्ट करती रहती हूँ और भगवान के फ़ोटो के सामने वो पत्र रख देती हूँ और मुझे लगता है कि भगवान मेरा पत्र अवश्य ही पढ़ लेते हैं, क्योंकि उसका समाधान वो बार बार मुझे स्वप्न के माध्यम से देते रहते हैं।
अभी आप सुन रहे थे हमारा लोकप्रिय कार्यक्रम साई का प्यार जीवन आधार। आज इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य संगठन की मातृ एवं शिशु देखभाल इकाई की समन्वयिका डॉक्टर श्रीमती माधवी पटेल जी के साथ हुई हमारी भेंटवार्ता का पहला भाग प्रस्तुत किया गया था। ये भेंटवार्ता रेडियो साई के स्टूडियो में 15 सितंबर सन 2019 को रिकॉर्ड की गई थी।
साई राम। आप सुन रहे हैं radiosai hindi का प्रशांति निलयम से प्रसारण। अब प्रस्तुत है भगवान श्री सत्य साई बाबा के जीवन पर आधारित भाग प्रेमावतार श्री सत्य साई। हम सभी श्रोताओं को बताना चाहेंगे कि इस प्रसारण के विवरण सत्यम शिवम सुंदरम पुस्तक भाग 1 के हिंदी व अंग्रेजी संस्करणों को मिलाकर तैयार किए गए हैं। ये विवरण पुस्तक के अध्याय 14 हमारे सारथी से लिए गए हैं। प्रसारण को सरल, सहज व बोधगम्य बनाने के लिए तथा आवश्यक समरसता व निर्बाध प्रवाह के लिए उद्धरणों को संपादित भी किया गया है।
सन 1958 में भगवान श्री सत्य साई बाबा ने एक मासिक पत्रिका का शुभारंभ किया। इस पत्रिका को नाम दिया गया सनातन सारथी। आज के इस प्रसारण में हम सुनने जा रहे हैं सनातन सारथी पत्रिका के प्रकाशन के आरंभ होने की जानकारी। इसके साथ ही इस पत्रिका में बाबा द्वारा लिखे गए लेख और दिव्य ज्ञान से भरी उनकी सरल लेकिन हृदय की गहराइयों को छूती हुई लेखनी के अनुभव। आइए बाबा के जीवन के सनातन सारथी पत्रिका से जुड़े विविध उद्धरणों की यात्रा आरंभ करते हैं।
ईश्वर सभी प्राणियों के हृदय में निवास करते हैं। भगवत गीता के इस कथनानुसार सबके हृदय में ईश्वर का वास है। हमारे देह रूपी रथ को जिस प्रकार ईश्वर हृदय में बैठकर चलाते हैं, उसी प्रकार धर्म क्षेत्र में अर्जुन के रथ का सारथी बनने का श्री कृष्ण भगवान ने प्रण किया। नर का सारथी बनना नारायण ने स्वीकार किया। मानव के आचरण को माधव ने ही सुधारा। अगणित रणक्षेत्रों में योद्धाओं को मारकर वीरता से युद्ध लड़ने वाला अर्जुन कुरुक्षेत्र में केवल मैं और मेरे इस प्रकार मोह से घिर गया। स्वधर्म छिप गया। स्वधर्म भूलकर वह धनुष बाण नीचे फेंक कर बैठ गया। वो किसके हाथ का खिलौना है, ये वो स्वयं न जानता हुआ मोह से बंधकर दुखी हो गया। मेरे हाथ थक गए हैं, मेरी जिह्वा शुष्क हो रही है, मेरा सर चकरा रहा है। ये कहता हुआ अर्जुन रोने लगा। अनेकों सांसारिक मोह के कारणों सहित उसकी बुद्धि ने उसे कर्तव्य को भूलकर पीछे हटने के लिए बाध्य किया, किंतु श्री कृष्ण भगवान ने उसके अज्ञान को दूर किया। उसके दुख के कारण को स्पष्ट कर उसके अज्ञान, अहंकार और मोह इन तीनों को निर्मूल किया। तुम तो केवल निमित्त मात्र हो, मेरी शरण में आ जाओ। इस प्रकार का उपदेश देकर कर्मफल त्याग रूपी अनासक्ति योग का ज्ञान प्रदान किया और अंततः मेरा मोह नष्ट हुआ, मेरे संशय संदेह अगोचर हुए। ये कहते हुए अर्जुन ने पुनः धनुष उठाया। सन 1958 की शिवरात्रि के दिन अपने आशीर्वाद के साथ एक मासिक पत्रिका का बाबा ने शुभारंभ करते हुए सनातन सारथी नामकरण किया, क्योंकि अर्जुन की भांति हम लोगों को मोह, अहंकार और अज्ञान से मुक्त करने के लिए ही बाबा मानवाकार धारण कर आए हैं। उनकी शरण में जाकर उनसे प्रार्थना करने पर हमारे जीवन रथ को हाँकने के लिए वे सदा तत्पर हैं।
ये ध्यान देने योग्य है कि बाबा ने इस पत्रिका को सनातन सारथी नाम दिया। वे हमारे जीवन रथ के सारथी जो हैं, इस तत्व को सारथी शब्द स्पष्ट करता है। सनातन शब्द भी अर्थपूर्ण है। केवल एक अर्जुन को ही नहीं, वरन सब शरणागतों के सारथी बनने की ही उनकी विशेष कृपा है। ये कृपा सृष्टि के सृजन और मानव की उत्पत्ति के समय से ही भगवान द्वारा सतत रूप में जारी है। इस प्रकार सनातन शब्द देश, काल और समय से परे परमेश्वर के अनादि और अनंत स्वरूप को प्रदर्शित करता है और सारथी शब्द उस परम तत्व यानी परमेश्वर के द्वारा मानव रूप लेने और मानव के जीवन के रथ को सही मार्ग पर ले जाने वाले सारथी यानी सच्चे मार्गदर्शक, शुभचिंतक व कृपा प्रदाता होने का प्रतीक है। प्रत्येक मासिक अंक में बाबा स्वयं सनातन सारथी में लेख देते। प्रतिवर्ष एक विषय चुनकर उसका पुष्टिकरण और स्पष्टीकरण कर लिखते रहते। प्रेम वाहिनी, प्रशांति वाहिनी, ज्ञान वाहिनी और धर्म वाहिनी आदि ऐसी लेखमालाएं बनकर वाचकों की अंतर्दृष्टि को प्रकाशित कर रही हैं। प्रथम वर्ष संदेह निवारणी इस शीर्षक के अंतर्गत बाबा ने अनेक लेख लिखे, किंतु उनकी प्रत्येक बात में भक्त और साधकों के संदेहों का निवारण करने की शक्ति और उद्देश्य मौजूद रहते हैं। बाबा की लेखन शैली सुलभ, सरल, स्पष्ट और सुमधुर है। सुशीतल वायु के समान वो प्रवाहित होती है। कान को मधुर प्रतीत हो ऐसी उनकी तेलुगु भाषा, बुद्धि को सहज ग्राह्य हो ऐसी उपमा, उदाहरण और कहावतें और आंतरिक तरंगों को शांत करने वाली शैली में वो लिखते। ऐसा अनुभव होता मानो वे समक्ष बैठकर अपनी करुणापूर्ण दृष्टि से हमें अनुग्रहित कर हमसे संभाषण कर रहे हों। उन लेखों के बीच आते हुए नाइना यानी बापू, बाबू बंगारू यानी मेरे स्वर्ण समान इत्यादि संबोधनों को पढ़ने से आत्मीयता का अनुभव होता है। वे स्वयं कलम पकड़कर लोगों को ईश्वर की ओर ले जाने के लिए लेख लिखते। बाबा ने सनातन सारथी में लिखा है कि अपने बोए हुए बीज अंकुरित न हो, पुष्ट न हो व दृढ़ होने पर भी फलदायक न हो तो किसान कितना दुखी होता है, जानते हो?
तुम्हारी हृदय भूमि में सत्य वचन के बीज मैं बोता हूं। यदि उस बीज से वृक्ष होने पर फल प्राप्त नहीं होता है तो मुझे भी थोड़ा दुख होता है। तुम्हारा आनंद फल ही मेरा आहार है। तुमसे यही सेवा की अपेक्षा करता हूं, इससे उन्नत और कुछ भी नहीं। मेरे द्वारा कही गई इन बातों को पूर्ण श्रद्धा से अमल में लेकर उनका भली भांति आचरण कर उससे प्राप्त अनुभवों से तुम आनंद प्राप्त करो, यही मेरा उद्देश्य है। इसी में ही मेरा आनंद है। तुमसे और भी बातें कहनी है। मेरा आगमन इसी कारण के लिए है। उन्होंने लिखा कि तुम मेरे वचनों पर अमल करो तो ये मेरी सबसे बड़ी सेवा है। इससे अधिक और कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। यही सबसे बढ़कर है। जो सत्य और उत्तम मार्ग मैंने तुम्हें बताया है वो तुम्हारी ही भलाई के लिए है। यदि तुम इस पर अमल करोगे, इसका अभ्यास करोगे, तो जो आनंद तुम्हें प्राप्त होगा वही मेरा आहार है। यदि तुम मेरे शब्दों पर ध्यान देकर उन्हें दैनिक अभ्यास में लाते हो तो मैं तुम्हें बड़ी प्रसन्नता के साथ और अधिक बातें बताऊंगा। केवल व केवल इसी कारण तो मैंने यह अवतार लिया है। वे कहा करते कि मुझसे धर्म मार्ग एवं ब्रह्म मार्ग का ज्ञान सुनने का और समझ लेने का प्रत्येक मनुष्य को अधिकार है। कोई भी व्यक्ति उनके पास इस उद्देश्य के लिए आ सकता है। इस उद्देश्य से मेरे पास आने में जरा भी भय या संकोच मत करो। उनकी कही हुई बातों का अर्थ हम समझते हैं कि नहीं, इसको बाबा स्वयं प्रश्न कर पक्का भी कर लेते। कितनी भी बार उस प्रकार के लोगों को भेंट देने के लिए वे सदैव तत्पर रहते। एक बार संतोषपूर्वक उन्होंने कहा कि आजकल धर्म का स्वरूप, साधना मार्ग, आत्मविचार आदि के विषय में मुझसे पूछने वालों की संख्या पहले से बढ़ी है। इस प्रकार बाबा ने संतोष प्रकट किया।
अभी आप सुन रहे थे हमारा लोकप्रिय कार्यक्रम प्रेमावतार श्री सत्य साई। आज के प्रसारण में हमने सुना कि किस प्रकार भगवान श्री सत्य साई बाबा उत्साहपूर्वक सनातन सारथी के माध्यम से भक्तों का मार्गदर्शन करने के लिए सदैव तत्पर रहते थे। हमने ये भी जाना कि बाबा ने प्रत्येक वर्ष एक विषय चुनकर उस पर निरंतर लेख लिखे। ये लेख भविष्य में वाहिनियों के रूप में प्रकाशित किए गए। आज अनेक दशकों के बाद भी इन वाहिनियों को पढ़कर पाठकों को दिव्य आनंद की अनुभूति होती है। प्रेम वाहिनी, ज्ञान वाहिनी, गीता वाहिनी, राम कथा, रस वाहिनी आदि इस श्रृंखला के अनेक उदाहरण हैं।
साई प्रेमवाणी, भगवान श्री सत्य साई बाबा का दिव्य संदेश अब हिंदी में।
अब प्रस्तुत है हमारा कार्यक्रम अवतार वाणी। भगवान बाबा द्वारा 11 अगस्त सन 1984 को श्रीमद् भगवद गीता पर दिए गए दिव्य संभाषण का एक भाग आज हम प्रस्तुत करने जा रहे हैं।
ప్రేమ స్వరూపులారా, నీవు ప్రశాంత చిత్తుడై పవిత్రమైనటువంటి భావంతో నీ యొక్క హృదయమును వికసింపజేసినప్పుడు ఆ హృదయం యొక్క పరిమళము సర్వత్రా కూడాను అందిస్తుంది. ఆ పరిమళాన్ని నీవు కూడాను అనుభవిస్తావు. దుర్భావములతో, దుశ్చింతలతో, ఒక విధమైనటువంటి దుశ్చేష్టలతో ఈ హృదయము వికసించినప్పుడు ఈ యొక్క దుర్భావముల యొక్క పరిమళం కూడాను, దుర్భావం యొక్క వాసన కూడాను, దుర్గంధం కూడాను ఇతరులకు కూడాను అందిస్తుంది. నీవు కూడాను అనుభవించవలసి వస్తుంది. మంచి కానీ చెడ్డ కానీ ఈ సంకల్పములతో వికసింపబడి కొంతవరకు ఆ గుణములను తనకు, తన వారలకు, తన యొక్క చుట్టూ చేరినటువంటి వారికి కూడాను ఇది అందించుకోవటానికి ఒక అవకాశం ఉంటుంటుంది. ఈ మంచి చెడ్డల యొక్క గంధమునకు ఏమాత్రం కూడాను భేదం ఉండదు. మంచి గులాబీ పుష్పము నీవు కుడి చేతిలో పెట్టుకున్నప్పుడు ఆ గులాబీ పుష్పం యొక్క సుగంధము నీకు చేరుతుంది. నీ చుట్టూ పరిసర ప్రాంతముల వారికి కూడాను ఆ యొక్క పుష్పం యొక్క సుగంధము చేరుతుంది. అదే యొక్క పుష్పము ఎడమ చేతి యందు ఉంచుకున్నా కూడాను ఆ యొక్క సుగంధము అందరికీ అందిస్తుంది, నీకును అందిస్తుంది. నీకు కుడి ఎడమల వ్యత్యాసం ఉన్నది కానీ సుగంధములకు కుడి ఎడమలు అనేటువంటి వ్యత్యాసం లేదు.
जब तुम प्रशांत चित्त वाले होकर पवित्र भावनाओं के साथ अपने हृदय को विकसित करोगे, तब उस हृदय की सुगंध सर्वत्र व्याप्त होगी और तुम भी उस सुगंध का अनुभव प्राप्त कर पाओगे। जब हृदय दुर्भावनाओं, दुश्चिंताओं, दुश्चेष्टाओं से भर जाएगा, तब उन दुर्भावनाओं की दुर्गंध दूसरों तक पहुंचेगी और तुम्हें भी उसका अनुभव प्राप्त करना पड़ेगा।
अच्छे बुरे संकल्प बढ़ेंगे तो उन्हें स्वयं अपने जन तथा चारों ओर रहने वालों को अनुभव करना पड़ेगा। इन अच्छे बुरे गंध में कोई अंतर नहीं रहता है। तुम अपने दाहिने हाथ में एक गुलाब का फूल धरोगे तो उसकी सुगंध तुम्हें भी पहुंचेगी और तुम्हारे चारों ओर रहने वालों को भी वह सुगंध प्राप्त होगी। उसी गुलाब के फूल को तुम अपने बाएं हाथ में धरोगे तो भी वह सुगंध सबको प्राप्त होगी और तुम्हें भी प्राप्त होगी। दाएं बाएं का अंतर तुम्हारे लिए है, सुगंध के लिए कोई अंतर नहीं है।
కనుక నాస్తికుడా ఆస్తికుడా అనేటువంటి భావము నీ యొక్క దృష్టికి మాత్రమే వ్యత్యాసం, కానీ దైవ దృష్టిలో మంచి పని చేస్తే నాస్తికుడు కూడా తన ప్రియుడే. కనుకనే ఈ రాగద్వేషములను అరికట్టుకున్నటువంటి వాడు ఎవడైనా సరియే నాకు పరమ ప్రియుడని కూడాను చెబుతూ వచ్చాడు గీతాచార్యుడు. ఆస్తిక, నాస్తిక, ఆస్తిక నాస్తిక ఈ మూడు తత్వములు ఎందు ఉండినటువంటి యొక్క రహస్యము కేవలము గుణముల యొక్క స్వభావ స్వరూపములే. ఈ మూరికి కూడాను అతీతమైనటువంటి మరొకడు ఒకడు ఉన్నాడు, వాడే యాస్తికుడు అన్నాడు. ఆస్తికుడు అనగా ఆత్మవిశ్వాసం కలవాడు, నాస్తిక అనగా అట్టి విశ్వాసం లేనివాడు. ఆస్తిక నాస్తిక అనగా కష్టముల సమయం నందు ఆస్తికత్వము, ఇంకే విధమైనటువంటి యొక్క సుఖం సమయం నందు నాస్తికత్వము. ఇది ఆస్తిక నాస్తికత్వం రెండింటితోన తాను అనుభవిస్తూ ఉంటాడు. కానీ యాస్తిక అనగా కేవలము ఒక ప్రహ్లాదుని వంటి వాడు. ఇది కేవలము జన్మతో ప్రారంభమైనటువంటి యొక్క పవిత్ర భావం. ఒకరి బోధన చేత కానీ ఒకరి నిర్బంధము చేత కానీ ఇది ప్రారంభించినటువంటిది కాదు.
नास्तिक आस्तिक का अंतर तुम्हारी दृष्टि में है, परंतु अच्छा काम करने वाला नास्तिक भी ईश्वर के लिए प्रिय है। अतः गीताचार्य ने कहा कि जो भी इन राग द्वेष को वश में करता है वह उनके लिए अत्यंत प्रिय है। आस्तिक, नास्तिक और आस्तिक नास्तिक, इन तीनों तत्वों में निहित रहस्य गुणों के स्वभाव और स्वरूप का है। इन तीनों से परे एक और है जिसे यास्तिक कहा गया है। आस्तिक का अर्थ आत्मविश्वास से परिपूर्ण है। नास्तिक का अर्थ ऐसा विश्वास जिसमें नहीं है। आस्तिक नास्तिक का अर्थ जो दुख के समय आस्तिक और सुख के समय नास्तिक भावनाओं अर्थात दोनों का अनुभव प्राप्त करता है। यास्तिक का अर्थ प्रहलाद के समान वाला। यह जन्म के आरंभ से ही निहित पवित्र भावना है। यह किसी के उपदेश से अथवा किसी के जोर देने पर अनुसरण किया गया तत्व नहीं है।
స్వాభావికమైనటువంటి యొక్క తత్వం చేత స్వస్వరూపాన్ని సందర్శించుకోగలిగాడు ప్రహ్లాదుడు. హృదయవాసి అయినటువంటి యొక్క పరమాత్ముని తాను నిరంతరం కూడాను అనుభవిస్తూ ఉండటం చేతనే ఆనందానికి గురి అయ్యాడు. అందువలనే అతనికి ప్రహ్లాద అనేటువంటి పేరు సార్థకమైంది. ప్ర ఆహ్లాద అదే ప్రహ్లాద. నిరంతరము కూడా ఆనందంతో ఉండేటువంటి వాడు కనుక అతనికి ప్రహ్లాద అనే పేరు ఉంది. ప్రహ్లాద, హ్లాదమనగా ఆనందం, ఆహ్లాదమనగా ఆనందం, ప్ర అనగా వికాసము, ప్ర పంచము అన్నారు. అనగా పంచభూతములతో కూడి ప్రకాశించేటువంటిది ఇది ప్రపంచము అని. అదే విధంగా ప్రహ్లాద అనేది ఆనందంతో వికసించబడినటువంటి వాడే ప్రహ్లాదుడు అని. కనుక నిరంతరము దైవచింతన చేయటం చేత మనలో అట్టి ఆనందం అనేటువంటిది తేజరిల్లుతుంది, మన వర్చస్సే మారిపోతుంది, బ్రహ్మవిత్ బ్రహ్మైవ భవతి అని బ్రహ్మతత్వంతో ఏకమైపోతుంది. కనుక మొట్టమొదట మనకు ఈ ప్రథమ స్థాయి యందు రాగ ద్వేషములను సాధ్యమైనంత వరకు కూడాను ప్రయత్నపూర్వకంగా అరికట్టుకొనుటకు పూనుకోవాలి. ఇది అన్ని విధముల కూడాను మానవత్వాన్ని రాణింపజేస్తుంది.
प्रहलाद ने स्वाभाविक रूप में स्वस्वरूप का दर्शन किया। हृदयवासी परमात्मा का स्वयं निरंतर अनुभव प्राप्त करने के कारण उसे अपार आनंद प्राप्त हुआ। इसीलिए उसका नाम प्रहलाद सार्थक हुआ। प्रधन आह्लाद, यही प्रहलाद है। निरंतर आनंद की स्थिति में रहने के कारण उसका नाम प्रहलाद पड़ा। प्रहलाद, हलाद का अर्थ आनंद है, आह्लाद का अर्थ आनंद है, प्र का अर्थ विकास है। प्र पंच कहा गया है, अर्थात पंचभूतों से युक्त होकर प्रकाशमान संसार। इसी प्रकार आनंद से विकसित होने के कारण प्रहलाद कहा गया है। अतः निरंतर ईश्वर का चिंतन करते रहने पर हम में वैसा ही आनंद प्रकाशमान होगा, हमारी तेजस्विता ही परिवर्तित हो जाएगी। ब्रह्मवित ब्रह्मैव भवति, अर्थात ब्रह्म तत्व के साथ ऐक्य हो जाएगी। अतः इस प्राथमिक स्थिति में हमें इन राग द्वेष को यथासंभव प्रयत्नपूर्वक वश में करने के प्रयत्न करने चाहिए। यह हर प्रकार से मानवता को उत्कृष्ट बनाता है।
రాగద్వేషములు ఎట్టి వారికి కూడాను మంచిది కాదు. కనుక ఈ కామక్రోధాలను అరికట్టుకొనుటకు తగినటువంటి యొక్క ప్రయత్నం చేయటమే సాధకుని యొక్క ప్రధానమైన కర్తవ్యం. ఈ విధమైనటువంటి ప్రయత్నం చేసి తదుపరి నీవు ఎన్ని సాధనలు చేసినప్పటికీ ఒక సార్థకత నొందుతావు. కానీ వీటిని మాత్రం అరికట్టుకొనక ఎన్ని సాధనలు చేసినప్పటికీ ఇది ప్రయోజనం శూన్యం.
किसी के लिए भी ये राग द्वेष अच्छे नहीं हैं। साधक का प्रधान कर्तव्य इन काम और क्रोध को वश में करने के उपक्रम करना ही है। ऐसे प्रयत्न करने के उपरांत चाहे जितनी भी साधनाएं क्यों न करें, तभी सार्थक होंगी। इनको वश में किए बगैर जितनी भी साधनाएं करें, सभी के प्रयोजन शून्य ही होंगे।
अभी आप सुन रहे थे अवतार वाणी। आज आपने भगवान बाबा द्वारा सन 1984 में श्रीमद् भगवद गीता पर दिए गए दिव्य संभाषण का एक भाग सुना। अब प्रस्तुत है हमारा लोकप्रिय कार्यक्रम साई का प्यार जीवन आधार। आज इसके अंतर्गत हम मध्य प्रदेश राज्य संगठन की मातृ एवं शिशु देखभाल इकाई की समन्वयिका डॉक्टर श्रीमती माधवी पटेल जी के साथ हुई हमारी भेंट वार्ता का दूसरा भाग प्रस्तुत करने जा रहे हैं। भगवान बाबा के संगठन के द्वारा चलाई गई जो भी गतिविधियां हैं, उसमें से कौन सी एक्टिविटी, कौन सी गतिविधि आपको सबसे अच्छी लगती है, रुचिकर लगती है और क्यों?
भगवान बाबा ने जो उनकी जो मेन उक्ति है, उनका कहना है कि लव ऑल सर्व ऑल, और मुझे उनका जो सर्व ऑल वाला कंसेप्ट है वो बहुत अच्छा लगता है। एक बार का एक उदाहरण बताना चाहूँगी। हम एक गांव में एक शिविर लगाया था जिसमें हम अलग अलग डॉक्टर्स को लेकर गए थे, विभिन्न विषयों के थे, पर चूंकि हमारे साथ कोई सर्जन नहीं आ सके थे। मैं कान नाक गले की सर्जन ज़रूर हूँ, पर जनरल सर्जरी के बारे में मुझे बहुत जानकारी नहीं थी। एक महिला आई जिसके हाथ पर बहुत बड़ा एप्सिस हो गया था और वो एप्सिस इतना अधिक बड़ा था कि उसे इतना दर्द हो रहा था कि हम उसके दर्द को महसूस कर पा रहे थे। एप्सिस यानी पस से भरी हुई एक थैली हो जाती है, फोड़ा होता है जिसके अंदर पस भर गया है। तो जब पस चमड़ी के ऊपर किसी चीज़ में भर जाता है तो बहुत ही अधिक दर्द होता है। तो उस महिला को बहुत अधिक दर्द हो रहा था। मैंने भगवान से प्रार्थना की कि चूंकि आज हमारे पास कोई सर्जन भी नहीं है और यहाँ सर्जरी करने के लिए मेरे पास कोई औजार भी नहीं है, तो आप ही आके कुछ मदद करिए जिससे कि उस महिला का दर्द मैं कम कर सकूं।
विश्वास मानिए, मैंने वहाँ बैठे बैठे उस टेबल का ड्रॉवर खींचा और जैसे ही मैंने ड्रॉवर खींचा उसके अंदर 2 स्टराइल नाइफ मुझे मिले, जो इम्पोर्टेड नाइफ होते हैं, जो ऑलरेडी प्री स्टरलाइज्ड होते हैं, वो मुझे मिले। वो मुझे पता नहीं कि उस शिविर में वहाँ तक कैसे पहुँचे होंगे, शायद भगवान की ही लीला होगी। मैंने वो नाइफ निकाला, उस महिला को थोड़ी सांत्वना देते हुए मैंने उसके वो फोड़े को, एप्सिस को फोड़ दिया, उससे नाइफ से कट कर दिया, उसका पूरा पस निकल गया। और आधे घंटे में जब हमने उसका ड्रेसिंग वगैरह कर दिया, आधे घंटे में वो महिला बिना दर्द के हंसते हुए अपने घर जा रही थी। तो भगवान ऐसे स्थानों पर भी हमारी आकर बार बार मदद करते हैं। इंदौर के पास एक ऐसा गांव था जहां पर पहुंचने के लिए हमें गांव में नाव से बैठकर जाना पड़ता था। पहले हम 1-2 किलोमीटर तक पैदल चलते थे, उसके बाद हम सरकारी नाव का सहारा लेते थे, उसमें बैठकर हम उस नदी को पार करते थे और फिर वहाँ से भी हमें फिर से 1-2 किलोमीटर चलकर गांव तक पहुंचना पड़ता था। आपको समझ नहीं आएगा कि अगर कोई महिला को प्रसूति का दर्द हुआ तो उसे कई बार नाव में भी डिलीवरी हो चुकी थी। तो हम चाहते थे कि इसका कोई अच्छा उपाय हो। हमारे समिति को भी इस बात से अवगत कराया गया और हमारे यूथ ने मिलकर एक पत्थरों को जोड़कर एक पुल उस पर निर्माण किया। कई बार ऐसा होता था कि नाव के अंदर छेद हो जाता था और अंदर से पानी अंदर घुसने लगता था और हम सब जो 8-10 लोग रहते थे उसमें से कई लोग तैरना नहीं जानते थे, वो बहुत चिंतित हो जाया करते थे कि हम कैसे वहाँ पहुँच पाएंगे सुरक्षित रूप से। परंतु भगवान जब हमारे साथ ही चल रहे हैं तो फिर हमारी किस बात में हमें डरने की क्या ज़रूरत है। वो हमेशा कहते हैं why fear when I am here. तो हमने उस बात को हर वक्त, हर शिविर में, हर मेडिकल कैंप में महसूस किया है कि भगवान ने आकर हमारी रक्षा की है, भगवान ने आकर हमारे मरीजों की भी रक्षा की है। और इसलिए हम जो भी कैंप या जो भी कार्य कर रहे हैं वो बहुत अच्छे से कर रहे हैं। मदर एंड चाइल्ड केयर के बारे में ट्रेनिंग देने के लिए मैं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ों के 29 डिस्ट्रिक्ट्स में अलग अलग स्थानों पर गई हूँ। वहाँ पर हमने लोगों को गाइड किया है कि किस तरह से मातृ और शिशु संरक्षण के लिए कार्य किया जाए। और चूंकि मैं ENT surgeon हूँ, फिर भी मैं माता और उसके लिए जब गाइड करती हूँ तो मुझे लगता है कि भगवान ही मुझे बार बार मार्गदर्शित करते हैं कि उसमें मुझे और क्या जोड़ना चाहिए, मेरे प्रेजेंटेशन में मुझे किस तरह से समझाना चाहिए। कभी किसी जगह पर जाने के बाद हमें लगा कि यहाँ पर तो जो गांव के लोग हैं उन्हें बहुत ज़्यादा बुरी आदतें हैं, वो तंबाकू खाते हैं, सुपारी खाते हैं, जिससे कि मुंह का कैंसर हो सकता है। और यह भारत में पुरुषों में होने वाला सबसे प्रथम नंबर का कैंसर है, मुंह का कैंसर। और उसके लिए फिर मैं उन्हें जागरूक करती हूँ कि उन्हें इन चीज़ों से किस तरह से परावर्तित होना है। और ये भगवान पहले से ही एक इंडिकेशन दे देते हैं कि इसको चालू करो। उसके बाद हमारे पास एक प्रोग्राम आता है कि भगवान ने कहा है डी एडिक्शन पर भी कार्य किया जाए, और उसके पहले से भगवान ने कार्य हमें सौंप दिया रहता है। तो भगवान मार्गदर्शन देते जाएं और हम भगवान के इस सेवा कार्यों में अपने आप को पूरी तरह से संलग्न कर दे। भगवान के आशीर्वाद से हम साई अवेयरनेस दुनिया के कोने कोने तक फैला सके, इसके लिए भगवान को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। मैं एक उदाहरण माता पिता का भी बताना चाहूँगी। मेरे पिताजी ने माँ के कहने पे कहा कि हम ऐसा करेंगे कि हम पुट्टपर्ती जाएंगे। वो लोग पुट्टपर्ती पहुँचे। एक बार ऐसा ही उन दोनों ने सोचा कि हम आज दर्शन के पश्चात हमें निकल जाना पड़ेगा, क्योंकि उस समय धर्मावरम जाने वाली अंतिम बस 6 बजे छूट जाया करती थी। तो मेरे पिताजी ने कहा कि तुम 3 बजे के बाद दर्शन के बाद वापस शेड में आ जाना, क्योंकि उस समय शेड में ही सामान रखा जाता था। परंतु पता नहीं उस दिन भगवान के दर्शनों में क्या आनंद आया कि दोनों ही दर्शन करते रह गए और उठ ही न सके। और जैसे ही वे 4:30 बजे दर्शनों के पश्चात अपने शेड में पहुंचे तो पता चला कि जो सेवा दल का व्यक्ति है वो ताला लगाकर कहीं चला गया है। उन्हें आधा घंटा और लेट हो गए। जब वो स्टेशन पर पहुंचे तो उन्हें पता चला कि अंतिम बस जा चुकी है। पिताजी ने कहा कि कल का रिजर्वेशन करा लेंगे, एक दिन और यहीं रुक जाते हैं। और वो मेरे माताजी को हमेशा चिढ़ाते हैं, क्योंकि मेरी माताजी जो है वो भारद्वाज गोत्र की है और वो कहती है कि स्वामी तो मेरे भाई है। तो वो मेरे माताजी को चिढ़ाते हुए कहते हैं कि देखो तुम्हारे भाई तुम्हारा कैसा ध्यान रख रहे हैं, अपने दामाद का कैसा ध्यान रख रहे हैं। और इतने में जब वो पता कर रहे होते हैं कि अगली बस उन्हें कब मिलेगी, अगला रिजर्वेशन कैसे करवाना है, इतने में एक बस आती है और उनसे कहती है धर्मावरम धर्मावरम, जल्दी जल्दी बैठिए। माता पिताजी को इशारा करती है कि आइए, ये बस धर्मावरम ही जा रही है। वो माता पिता को सामान सहित उस बस में बिठा लेते हैं, धर्मावरम छोड़ते हैं। रास्ते में उन्हें चाय भी पिलाई। और जब धर्मावरम स्टेशन पर मेरे पिताजी ने उनसे किराया देने की पेशकश की तो उन्होंने किराया लेने से मना कर दिया। उनका कहना था कि यह बस शेड्यूल्ड नहीं थी, इसलिए हम आपसे कोई किराया नहीं ले सकते। तो मेरी माता ने कहा कि देखो मेरे भाई ने बस भी भेजी और दामाद से पैसे कैसे ले सकते हैं, इसलिए उन्होंने आपसे किराया भी नहीं लिया। तो ऐसी छोटी छोटी घटनाएं होती है जीवन में जो बार बार इस बात के लिए आपको मजबूर कर देती है कि उनका ईश्वरत्व उन्होंने हमारे सामने साबित कर दिया है और उस ईश्वर को हम कैसे भूल सकते हैं। मेरे पिताजी का एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था और उस एक्सीडेंट में उनके साथ जो दो लोग आगे बैठे थे उनकी तो उसी स्पॉट पर मृत्यु हो गई थी। और पिताजी को काफ़ी फ्रैक्चर्स हुए थे, उनकी कॉलर बोन टूट गई थी, उनकी रिब्स में फ्रैक्चर हो गया था, जबड़े की हड्डी टूट गई थी। फिर एक भले मानुस ने उन्हें उठाकर और अपने ट्रक में डाला और सीहोर के अस्पताल में उन्हें ले जाकर भर्ती कर दिया। भगवान की कृपा ही होगी कि वहाँ जो डॉक्टर उस समय ड्यूटी पर थे वे सत्य साई बाबा के भक्त ही थे और उन्होंने मेरे पिताजी को पहचान लिया। उस समय मोबाइल नहीं हुआ करते थे तो उन्होंने ट्रंक कॉल बुक करके और हमारे घर पे इस बात की सूचना दी। और दशहरे का दिन था, मामा जी के यहाँ दशहरे को जो समिति है इंदौर समिति, उनके यहाँ भजन चल रहा था और मेरे बड़े मामा जी को बार बार स्वामी फोटो में से कहते थे कि वसंतराव ठीक है। तो उन्हें बहुत आश्चर्य लग रहा था। वो बार बार हमारे घर जाते, मेरी माँ से पूछते कि वो आ गए क्या, तो माँ कहती नहीं। तो उनको बार बार ऐसा लगता था कि ये बार बार पूछने क्यों आ रहे हैं कि वो आ गए हैं क्या, आ गए हैं क्या। और भगवान तो उन्हें फ़ोटो में बोल चुके थे कि वो ठीक है, तो उन्हें कोई ना कोई अंदेशा हो गया था कि कुछ दुर्घटना हुई है जिसके बारे में भगवान मुझे बता रहे हैं। और जब पिताजी को लाया गया तो उनकी हालत बहुत अधिक ख़राब थी, परंतु जब पिताजी का उसमें कोर्ट केस भी चला और कोर्ट में जब गवाही देने पिताजी बार बार जाते थे तो हर बार ये बोलते थे कि एक तीसरा आदमी भी हमारे साथ था जिसने मुझे कार का दरवाज़ा खोल के बाहर फेंक दिया। परंतु जो स्पॉट पे कार मिली, एम्बेसडर कार, उसके चारों दरवाजे लॉक थे। पर पिताजी कहते हैं कि मैं तो बाहर फेंका गया था और उनके रिपोर्ट में भी लिखा गया था कि वो आदमी जो दुर्घटना के स्थान से काफ़ी दूरी पर मिला। तो उनका कहना है कि भगवान ने ही मुझे, जो पांचवा व्यक्ति था उसके बारे में कोई बताने को तैयार नहीं है, पर पिताजी जानते हैं कि एक पांचवा व्यक्ति कार में उस समय था जिसने मुझे गाड़ी से बाहर फेंक दिया गया था और उसके कारण वो बच गए। आज 84 वर्ष तक उन्होंने भगवान के चरणों में अपनी सेवाएं अब समर्पित की है।
आप मातृ एवं शिशु संरक्षण कार्यक्रम की प्रांतीय समन्वयक हैं।
जी।
कृपया इस कार्यक्रम की थोड़ी उपयोगिता एवं महत्व पर प्रकाश डालना चाहेंगी?
मातृ एवं शिशु संरक्षण ट्रेनिंग के लिए हमने सर्वप्रथम एक मास्टर ट्रेनर्स का कोर्स एक जगह आयोजित किया, जिसमें हमने 52 महिलाओं को मातृ शिशु संरक्षण पे क्या कार्य हमें गांव जाकर करना है उसके लिए ट्रेनिंग दिया। उसके अंतर्गत हम विभिन्न विषयों को लेते हैं। उसमें सबसे पहला होता है स्वच्छता एवं स्वास्थ्य, कि हमें गांव में किस तरह से उन्हें समझाना चाहिए कि स्वास्थ्य अच्छा होगा तो ही व्यक्ति आगे बढ़ सकता है। मानसिक, सामाजिक, शारीरिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य अच्छा होना बहुत आवश्यक होता है और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए इसका हम उन्हें ट्रेनिंग देते हैं। स्लाइड प्रेजेंटेशन के माध्यम से उन्हें समझाया जाता है।
उसके पश्चात हम मातृ संरक्षण पर उन्हें एक ट्रेनिंग देते हैं कि हमें गांव जाकर उन महिलाओं को जो प्रसूत होने वाली है, गर्भवती महिलाओं को गोद लेना है और उनका पूरा हमें देखभाल करना है। जैसे एक लड़की हमारे यहाँ डिलीवरी के लिए आती है अपनी बच्ची, तो हम किस तरह से उस बच्ची का ध्यान रखेंगे, वैसा ही ध्यान हमें उस गर्भवती महिला का रखना है, उसके खान पान का, उसके अच्छे स्वास्थ्य का, उसकी दवाइयों के बारे में हमें जानकारी लेना है और अगर उसे किसी चीज़ की कमी है तो वह भी हम उसकी पूर्ण कर सकते हैं। जैसे उसे आयरन फॉलिक एसिड की गोलियां लेने के लिए कहना, प्रोटीन लेने के लिए कहना, और उसे अगर उसके पास वो सब सुविधाएं नहीं हैं तो हम वो उन तक पहुंचाने का भी प्रयास करते हैं। हम उन गर्भवती महिलाओं की गोद भराई भी करते हैं और उन्हें पूरी तरह से गाइड करते हैं कि किस तरह से उन्हें अस्पताल में प्रसव कराना आवश्यक है और अस्पताल में प्रसव कराने के क्या फ़ायदे हैं। और उसके पश्चात हम उन्हें शिशु संरक्षण पर ट्रेनिंग देते हैं, जिसमें कि नवजात शिशु से लेकर तो 5 साल तक के जो बच्चे हैं उनमें क्या क्या संभावनाएं होती हैं, क्या खतरनाक बीमारियां हो सकती है, किस तरह से हमें उन्हें बचाना होता है। उसके पश्चात हम उन्हें सेवा के ऊपर मार्गदर्शन देते हैं कि सेवा एक बहुत ही बड़ी साधना है जो भगवान ने हमारे लिए एक मार्गदर्शक के रूप में हमें चुना है और हमें उस सेवा रूपी साधना के ऊपर चलकर ही हम भगवान तक पहुंच सकते हैं और उसके लिए हमें क्या आवश्यक है, इसके लिए मैं उन्हें मार्गदर्शित करती हूँ। बहुत सारी छोटी छोटी कहानियों के माध्यम से, लोगों के विचारों से, लोगों के एक्सपीरियंस से हम उन्हें बताते हैं कि किस तरह सेवा करने से हम उच्चतर स्तर पर भगवान के निकट पहुंच सकते हैं और इसके लिए हम उन्हें गाइड करते हैं। मुझे बताते हुए खुशी होगी कि हमारी यहाँ की संस्था ने एक किताब भी उस पर लिखी है, मातृ और शिशु संरक्षण पर। एक उन्होंने बहुत सुंदर फोल्डर अभी भगवान के चरणों में समर्पित किया है, जिसमें हम गांव में जाकर उन महिलाओं को कैसे जागरूक करें, हम उन्हें आध्यात्मिक रूप से प्रगल्भ बनाने के लिए हम उन्हें लिखित जप की डायरी देते हैं, उन्हें समझाते हैं कि किस तरह गायत्री मंत्र का उच्चारण करने से उनके बच्चे में सूर्य की तरह तेजस्वी बच्चा होगा। और इस तरह से बहुत सारे माध्यमों से, कुछ स्टोरीज से, कुछ नुक्कड़ नाटक और अलग अलग एक्टिविटीज़ को जोड़कर उस कार्यक्रम को पूरा बनाया गया है, जिससे हम उन्हें पूरी तरह से मार्गदर्शित करें कि हमें गांव जाकर करना क्या है, हमें किस तरह से उन्हें गोद लेना है, किस तरह उनका ध्यान रखा जाना है। एक बार हम इसी तरह से गांव में गए थे और एक कैंप लगाकर बैठे थे। भगवान कहते हैं कि कोई भी सेवा व्यर्थ नहीं जाती है। पर उस दिन ऐसा था कि पास के गांव में भागवत कथा हो रही थी और एक भी मरीज दिखाने के लिए नहीं आया और हम चिंतित हो रहे थे कि आज का हमारा जो संडे था वो पूरी तरह से वेस्ट हो गया, यानी व्यर्थ चला गया, क्योंकि आज एक भी मरीज का हम इलाज नहीं कर पाए। फिर हम सारा जो हमने दवाइयाँ वगैरह निकाल रखी थी उसको वापस पैक करने लगे। इतने में एक महिला एक छोटे से बच्चे को लेकर दौड़ती हुई आई और उसने कहा कि ये जो बच्चा है वो हिल-डुल भी नहीं रहा है और ये बेहोशी की हालत में है, इससे रात भर बहुत ज़्यादा दस्त हुए हैं। जब हमने उस बच्चे को देखा तो पता चला कि वो सीवियर डिहाइड्रेशन का मरीज है और अभी बेहोशी की हालत में है, तो हम उसे ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन ORS भी नहीं दे सकते क्योंकि वो मुंह खोल के कुछ लेने की स्थिति में ही नहीं है। एक गाड़ी जो तैयार खड़ी थी वापस जाने के लिए, उसमें उस महिला और बच्चे को रखा गया और उनको तुरंत अस्पताल पहुंचाया गया, क्योंकि उस बच्चे को नस द्वारा ही हम सलाइन वगैरह चढ़ाकर ही उसे बचा सकते थे और उस बच्चे को बचाने में हम सफल रहे। भगवान ने उस दिन हमें गांव भेजा था तो सिर्फ उस बच्चे की रक्षा करने के लिए। तो कोई भी सेवा कभी भी व्यर्थ नहीं होती है। कई सेवा करते समय ऐसे बहुत सारे अनुभव हमें प्राप्त होते हैं। कई बार भगवान ने हमें रास्ते में एक्सीडेंट से बचाया है, कई बार भगवान ने हमारे लिए अलग अलग व्यवस्थाएं की है। तो जब आप सेवा का एक छोटा सा कार्य लेकर मन में विचार ही करते हो कि हम ये सेवा कार्य अब करने वाले हैं, तो मेरा बहुत ही प्रगाढ़ विश्वास इस बात पे है कि भगवान की कृपा का मीटर उसी क्षण से चालू हो जाता है और भगवान अपनी कृपा बरसाते ही जाते हैं। भगवान के चरणों में प्रार्थना करते हुए कहती हूँ, फूल तुम्हारे आशीषों के हरदम ही खिलते रहते हैं, जीवन की मुश्किल राहों पर पग पग पर मिलते रहते हैं। साई पथ के इन राहों पर हम अपना कर्तव्य निभाए, श्रद्धा ही श्रद्धा है मन में, श्रद्धाओं के सुमन चढ़ाए, श्रद्धाओं के सुमन चढ़ाए। धन्यवाद।
अंत में एक प्रश्न करना चाहूँगा। 24 अप्रैल 2011 भगवान बाबा का ये निर्णय कि अब वो हमारे बीच सशरीर उपस्थित नहीं रहेंगे और वो शरीर से महाप्रयाण कर गए, इस समाचार ने आपके मन पे क्या प्रभाव डाला या आपकी क्या प्रतिक्रिया थी इस समाचार को सुन के?
मेरे जीवन में जितनी प्रगाढ़ था उस समय थी, मुझे लगता है कि भगवान जब शरीर छोड़कर चले गए तो मैं उनके ज़्यादा आत्मीय रूप से करीब आ गई हूँ। केवल भगवान का नाम सुनते ही या भगवान का फोटो देखते ही अगर दिल में कुछ लहरें झंकृत होती है और आंखों से आंसू आ जाते हैं, तो इससे अधिक निकटता भगवान की क्या हो सकती है। और हम भगवान को आज भी उतना ही निकट पाते हैं।
हर वर्ष भगवान के दर्शनों के लिए यहाँ आती हूँ, कभी सम्मेलन में आई हूँ, कभी किसी और कार्यक्रम में भी आई हूँ, तो मुझे उतनी ही आत्मीयता, उतना ही प्रेम भगवान का दिखता है। बल्कि मुझे ऐसा लगने लग गया है कि भगवान अब हमारे परिवार के सदस्य ही हो गए हैं और अपने बच्चों की सारी सुख सुविधाओं का ध्यान वो बहुत अच्छे से रख रहे हैं। तब मुझे लगता है कि भगवान अब ज़्यादा हमारे करीब आ गए हैं, हमारे अंतर में ही समा गए हैं। भगवान सर्वत्र है, सर्वशक्तिमान है और सर्वज्ञ है, और इस दिव्यता का अनुभव वे हमें समय समय पर करवाते रहते हैं। और इसका ही एक घटना मुझे याद आती है। ऐसा अनुभव मुझे हुआ था कि भगवान के दर्शनों के लिए मैं कई बार नहीं आ पाई रिजर्वेशन करने के बाद भी, और मेरा पूरा परिवार आया हुआ है और मुझे भगवान वहाँ इंदौर में रोज़ दर्शन देते थे। और एक दिन ऐसा ही मुझे अचानक दर्शन में भगवान एक व्हील चेयर पर आते हुए दिखे। लाल रंग की व्हील चेयर है और भगवान के पाँव में पट्टी बंधी हुई है। और मुझे बहुत बुरा लगा कि ऐसा भगवान को व्हील चेयर पर आने की क्या आवश्यकता है। पर उस घटना के करीब 2 वर्ष के बाद एक्चुअल में भगवान व्हील चेयर पर आने लगे थे। और जब मैंने प्रथम बार भगवान को उस तरह की वही चेयर पर आते हुए देखा तो मेरे अश्रु नहीं रुक रहे थे कि मैंने यह घटना, यह सब घटनाक्रम 2 वर्ष पहले पूरा देख चुकी थी। तो भगवान की दिव्यता हमें बार बार झकझोर देती है, हमें बार बार गाइड करती है, हमें मार्गदर्शित करती है कि हमें किस मार्ग पर चलना है।
बहुत सुंदर अम्मा, हम आपके हृदय से आभारी हैं कि आप हमारे बीच आए और अपने इतने सुमधुर अनुभव हम लोगों के साथ साझा किए। हम आपका फिर से एक बार धन्यवाद करते हैं। साई राम अम्मा।
साई राम।
अभी आप सुन रहे थे हमारा लोकप्रिय कार्यक्रम साई का प्यार जीवन आधार। आज इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश राज्य संगठन की मातृ एवं शिशु देखभाल इकाई की समन्वयिका इंदौर निवासी डॉक्टर श्रीमती माधवी पटेल जी के साथ हुई हमारी भेंट वार्ता का दूसरा भाग प्रस्तुत किया गया था। ये भेंट वार्ता रेडियो साई के स्टूडियो में 15 सितंबर सन 2019 को रिकॉर्ड की गई थी।
इसी के साथ हमारी आज की साई प्रेम वाणी कार्यक्रम की प्रस्तुति का अब समापन होता है। उम्मीद है हमारा आज का कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा।
अपने सुझाव एवं परामर्श से हमें ईमेल द्वारा या व्हाट्सएप पर मैसेज भेजकर जरूर अवगत कराएं। हमारा पता है listener@radiosai.org। मैं आपके लिए स्पेल कर देती हूँ, listener@radiosai.org। एवं हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9393258258, 9393 258 258। हिंदी भाषा में हमारी ये सभी प्रस्तुतियाँ YouTube पर भी उपलब्ध हैं। इन्हें वहां देखने सुनने के लिए हमारे YouTube channel radio Sai Hindi को सब्सक्राइब करें। आप हमसे अपने विचार वहां कमेंट बॉक्स में अपनी टिप्पणी देकर भी साझा कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट पर हमारे कार्यक्रमों को मन मुताबिक सुनने के लिए आप radiosai.org/hindi पर भी जा सकते हैं। धन्यवाद। जय साई राम।